मैं गिरता हूँ, आई फॉल। गिरना होता है फॉल। मैं गिरता हूँ, आई फॉल। मैं नीचे गिरता हूँ, आई फॉल डाउन। नीचे क्या होता है? डाउन। मैं नीचे गिरता हूँ, आई फॉल डाउन। तुम देखते हो, देखना मतलब सी, यू सी। तुम देखते हो, यू सी। मैं भूल जाता हूँ, भूलना होता है फॉरगेट। मैं भूल जाता हूँ, आई फॉरगेट। मैं याद रखता हूँ, याद रखना क्या होता है? रिमेंबर, आई रिमेंबर। मैं याद रखता हूँ, आई रिमेंबर। मैं सोचता हूँ, सोचना होता है थिंक, आई थिंक। मैं सोचता हूँ, आई थिंक। मैं मदद करता हूँ, मैं मदद करता हूँ, मदद करना मीन्स हेल्प। मैं मदद करता हूँ, आई हेल्प। वह सोता है, एक पर्सन की बात हो रही है, थर्ड पर्सन की, लड़के की बात हो रही है, तो वर्ब के फॉर्म के साथ एस या फिर ई एस का इस्तेमाल होगा। जैसे कि देखो, वह सोता है, सोना मतलब स्लीप, वह सोता है, ही स्लीप्स। वह जागता है, जागना क्या होता है? वेक, या फिर वेकअप हम इसको बोल देते हैं, तो ही वेक्स, वह जागता है, ही वेक्स। वह नहाता है, नहाना क्या होता है? वैसे तो बाथ होता है, लेकिन नहाना उसको टेक बाथ बोलते हैं, तो वह नहाता है, ही टेक्स बाथ। तो यहाँ पे जो वर्ब की फॉर्म है वो टेक है, साथ में एस लग गया, ही टेक्स बाथ। वह नाश्ता करता है, नाश्ता करना क्या होता है? ब्रेकफास्ट होता है, नाश्ता, नाश्ता खाना, खाना मीन्स ईट। वह नाश्ता करता है, ही ईट्स ब्रेकफास्ट। वह नाश्ता करता है, ही ईट्स ब्रेकफास्ट। वह कपड़े पहनता है, कपड़े मीन्स क्लोथ्स, पहनना मतलब वियर, तो क्या बन गया? ही वियर्स क्लोथ्स। वियर के साथ एस का इस्तेमाल हो गया यहाँ पे, ही वियर्स क्लोथ्स, वह कपड़े पहनता है। तुम चोरी करते हो, यू स्टील। वह चोरी करती है, देखो यू स्टील के साथ एस नहीं लगा, वो प्लूरल है। वह चोरी करती है, वह मतलब लड़की है, थर्ड पर्सन है, तो क्या यूज होगा? She, she steals, she steals, वह चोरी करती है। वह बातें करती है, बातें करना मीन्स टॉक, she talks, वह बातें करती है, she talks. वह बहुत बातें करती है, बहुत ज़्यादा बातें करती है मतलब a lot, talks a lot, तो क्या बन गया? She talks a lot, वह बहुत बातें करती है, she talks a lot. वह तुमसे बातें करती है, She talks to you, किससे बातें करती है? तुमसे, तो साथ में यू का ऐड हो गया। She talks to you, वह तुमसे बातें करती है। वह फ़ोन पे बातें करती है। फ़ोन पे बातें करती है मतलब बातें करना वही टॉक, फ़ोन पे मीन्स ऑन फ़ोन, तो क्या बन गया? She talks on phone, वह फ़ोन पे बातें करती है। She talks on phone. वह ढूंढते हैं, ढूंढते हैं मीन्स एक से ज़्यादा लोगों की बात हो रही है यहाँ पे, तो वहाँ पे हम दे का इस्तेमाल करते हैं। वह ढूंढते हैं, दे फाइंड, ढूंढना होता है फाइंड, दे फाइंड, वह ढूंढते हैं। वह काम ढूंढते हैं तो दे फाइंड वर्क, काम means work, they find work, वह काम ढूंढते हैं। मैं झाड़ू लगाती हूँ, झाड़ू लगाना क्या होता है? स्वीप। देखिए आप साथ में बहुत सारी वोकैब भी सीख रहे हैं। झाड़ू लगाना क्या होता है? स्वीप। मैं झाड़ू लगाती हूँ, आई स्वीप, आई स्वीप। मैं पोछा लगाती हूँ, पोछा लगाना क्या होता है? मॉप। तो मैं पोछा लगाती हूँ, आई मॉप, आई मॉप। मैं सफाई करती हूँ, सफाई करना क्या होता है? क्लीनिंग होता है ना कि क्लीन कर रही हूँ मैं, तो क्या बन गया? I clean. मैं सफाई करती हूँ, आई क्लीन। हम गाते हैं, हम मीन्स मेरे साथ कोई और भी है, दो लोग भी हो सकते हैं, चार लोग भी हो सकते हैं। हम, हम गाते हैं तो हम के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वी का। गाना मीन्स सिंग, हम गाते हैं वी सिंग, वी सिंग। हम प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना क्या होता है? प्रे, वी प्रे, हम प्रार्थना करते हैं, वी प्रे। हम पूजा करते हैं, पूजा करने को क्या बोलते हैं? वर्शिप। हम पूजा करते हैं, वी वर्शिप। रोहित झूठ बोलता है, झूठ बोलना होता है लाई। रोहित है, एक पर्सन है, तो लाई के साथ हम एस का यूज करेंगे। रोहित लाइज, रोहित झूठ बोलता है, रोहित लाइज। रोहित सच बोलता है, रोहित स्पीक्स ट्रुथ। देखो वहां पे रोहित लाइज, लाई है जो वर्ब की फॉर्म है, इसलिए साथ में कोई एडिशनल वर्ब नहीं लगी। यहाँ पे जो सच है ये वर्ब की फॉर्म नहीं है, ये एक नाउन है। ट्रुथ क्या है? नाउन है। सच क्या है? नाउन है। इसलिए हमने साथ में बोलना स्पीक लिखा है, रोहित स्पीक्स ट्रुथ। रोहित मीठा बोलता है, मीठा बोलना मतलब स्वीट होता है मीठा, तो रोहित स्पीक्स स्वीटली। रोहित मीठा बोलता है, रोहित स्पीक्स स्वीटली। रोहित कड़वा बोलता है, अब कड़वा क्या होता है? बिटर, तो क्या बोलेंगे? रोहित स्पीक्स बिटर। रोहित कड़वा बोलता है, रोहित स्पीक्स बिटर।
तुम रहते हो, you live. तुम रहते हो, you live. कहाँ रहते हो? तुम दिल्ली में रहते हो, you live in Delhi. You live in Delhi. तुम आते हो, you come. तुम आते हो, you come. तुम घर आते हो, कहाँ आते हो? घर आते हो, you come home. तुम घर आते हो, you come home. तुम बस से आते हो, you come by bus. Car से आते हो, बस से आते हो, स्कूटर से आते हो, तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं by bus, by car, by scooter, by bike. Okay, you come by bus. तुम पैदल आते हो, पैदल आने को क्या बोलते हैं? You come on foot. You come on foot, तुम पैदल आते हो। मैं खरीदती हूँ, खरीदना मीन्स बाय, आई बाय, मैं खरीदती हूँ, आई बाय। मैं जूते खरीदती हूँ, क्या खरीदती हूँ? जूते, आई बाय शूज़। मैं जूते खरीदती हूँ, आई बाय शूज़। मैं बेचती हूँ, I sell. मैं बेचती हूँ, I sell. बेचना होता है सेल। मैं कपड़े बेचती हूँ, क्या बेचती हूँ? कपड़े बेचती हूँ, I sell the clothes, I sell the clothes. मैं जानती हूँ, जानना होता है नो। मैं जानती हूँ, I know. हम जानते हैं, we know. देखो हम मतलब एक से ज़्यादा है तो वी, ये भी प्लूरल है, आई भी प्लूरल था, साथ में नो के साथ एस नहीं लगा। We know, हम जानते हैं, we know. वह जानता है, अब आ गया एक पर्सन, सिंगुलर की बात हो रही है। He knows, वह जानता है, he knows. अब हम करते हैं कुछ पास्ट के सेंटेंसेस, छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं। मैंने बुलाया, I called. मैंने बुलाया, I called. उसने किया, सेकंड फॉर्म यूज होती है इसमें सीधी, कोई एस नहीं, कोई ई एस नहीं। He did, उसने किया, he did. Do की सेकंड फॉर्म है डिड. मैंने कहा, I said, कहना मतलब से, सेकंड फॉर्म है सेड, I said, मैंने कहा। हमने लिया, लेना मतलब टेक, सेकंड फॉर्म है टुक, वी टुक, हमने लिया, वी टुक। तुमने पढ़ा, पढ़ना होता है रीड, इसकी तीनों फॉर्म की स्पेलिंग सेम है लेकिन प्रोनाउंसिएशन अलग है। रीड, रेड, रेड। हमने, तुमने पढ़ा, you read. मैंने पढ़ाया, पढ़ाना मीन्स टीच, सेकंड फॉर्म हो गई टॉट, मैंने पढ़ाया, I taught. उसने सीखा, सीखना होता है लर्न, सेकंड फॉर्म है लर्नड, she learned, उसने सीखा, she learned. उन्होंने बोला, बोलना होता है स्पीक, सेकंड फॉर्म है स्पोक, दे स्पोक, एक से ज़्यादा लोग हैं वो, दे स्पोक, उन्होंने बोला, दे स्पोक। वह गया, वह मीन्स एक लड़का है, ही वेंट, वह गया। ही वेंट, गो की सेकंड फॉर्म है वेंट। वह हंसा, हंसा मतलब लाफ, तो लाफ की सेकंड फॉर्म है लाफ्ट। ही लाफ्ट, वह हंसा, ही लाफ्ट। रोहित रोया, रोना होता है वी, सेकंड फॉर्म है वेप्ट। रोहित वेप्ट, रोहित रोया, रोहित वेप्ट। रोहित नाचा, नाचना होता है dance, second form danced. Rohit नाचा, रोहित डांस्ड। वो लोग खेले, वो लोग मीन्स एक से ज़्यादा हैं, दे, खेलना means play, second form played, they played, वो लोग खेले, they played. हम सब ने खाया, हम सब ने मीन्स वी ऑल। अगर मैं बोलूँ हमने तो सिर्फ वी का इस्तेमाल होगा, हम सब ने, वी ऑल। खाना ईट, सेकंड फॉर्म है एट, वी ऑल एट, हम सब ने खाया। मैंने बताया, बताना क्या होता है टेल, सेकंड फॉर्म है इसकी टोल्ड, क्या बन गया I told, मैंने बताया I told. तुमने पूछा, पूछना होता है आस्क, सेकंड फॉर्म है इसकी आस्क्ड।
तुमने पूछा। You asked. You asked.
वो समझ गया, समझना क्या होता है अंडरस्टैंड, सेकंड फॉर्म है अंडरस्टूड। वो समझ गया, ही अंडरस्टूड, वो समझ गया, ही अंडरस्टूड। तुम फंस गए, फंसना होता है स्टक, तुम फंस गए, you stuck. कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, होना होता है हैपन, सेकंड फॉर्म है हैपन। कुछ नहीं मीन्स नथिंग, नथिंग हैपन, कुछ नहीं हुआ, नथिंग हैपन। उसको इनाम मिला, ही गॉट अवार्ड, मिलना होता है गेट, सेकंड फॉर्म है गॉट, इनाम का मतलब होता है अवार्ड, क्या बन गया ही गॉट अवार्ड, उसको इनाम मिला। उसने पहने, शी वोर, उसने पहने, शी वोर, क्या पहने, कुछ भी पहने, गहने पहने, कपड़े पहने। उसने उतारे, she took off, took second form है टेक की, she took off, take off होता है उतारना, she took off, उसने उतारे। सो गाइज, कैसी लगी आपको ये वीडियो, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए।